नमस्कार मैं भाशा और न्यूस क्लिक की खास पेशकश में आपका स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे नेता से एक ऐसे व्यक्ति से जिनका दिल्ली से बहुत पुराना रिष्टा रहा है जो यहां सांसद रहे हैं और इस समय केरल विधान सभा के स्पीकर हैं बहुत ही कम उमर में उत्तर भारत के लिए इस उमर में इस पोस्ट पर होना बहुत ही दुरलब सा है लेकिन यह शक्स अपने राजनितिक धार के लिए जिस तरह से अनेक विप्रीत विपक्षी दलों को लेकर साथ चलने की बात हो राजनितिक हस्तक्षेप की बात हो वामपंथ का एक युवा चेहरा रहे हैं M.B. Rajesh आपका निजस्क्लिक में बहुत-बहुत स्वागत है बहुत-बहुत अन्यवाद आप केरल से आते हैं केरल में ही इस समय वामपंथ बचा हुआ है सरकार के रूप में और बाकी जगा क्या आपको लगता है कि ये जो चुनौती है लेफ्ट के सामने बहुत कितनी बड़ी है और लेफ्ट क्या निभा पाएगा इसको वामपंथ को हमारा देश के राजनिदी में और समाज में एक ऐसा रोल है जो रोल नंबर के रोली के वामपल्डली इसे बेहरी कि तיח के रोलोumने ये फस राहते जोज बाद्वालोज कि अपटोडिक है ये रोला कि रेक्रह्थ का बालवा है गैंन में घुरस बूर्म इकोभिस्त बमेंधिसा मौल्य कर देका इस का रुवहाऊट से टमोंप्सिका है In 1957 EMS के सरकार ने आया और जब EMS सरकार केरल में आया वो इदिहास में भारत के इदिहास में सबसे पहले पहला था और बुरा विश्यो के इदिहास में दूसरा टाइम हुआ था पार्लिमेंटरी दमोकासी के वज़े से चुनाव के वज़े से एक क्मुनिस्क पार्टी का सरकार सत्ता में आना उच सरकार ने कुछ फंडमेंडल रिफोम्स किया लैंड रिफोम्स और एदूकेशन रिफोम्स साउ टोस्तु रखोमस जो सरकार ये हांड करेंडल रिफोम्स स्रकार लेकिन उस सरकार को आर्टील 36 के वज़े से इस डिसमेस कर दिया 59 में सिर्फ दो साल सरकार सता में रहा और उसके बाद एक बहुत लंबा गैप ता फिर 67 में आया और उस सरकार को भी लेकर्टी डिस्मे कर दिया 69 में भुर 11 साल के बाद चाहर बाद को भी ब्रचार को भी that Govman also could not complete the term. In 82 that government was lost majority and again Left left came back in 87 then in the 80s this difference has been reduced in every alternate election left used to come back to power in Kerala so the left in Kerala has this unique experience of working within the limitations of parliamentary democracy and providing as much relief to the people as possible states non-bjp it's very difficult for them Kerala is scene may how you see how big is the threat to the Indian federal structure Indian federal structure is facing very serious challenges today uh number one the linguistic reorganization states reorganization of states that principle we deviated from that principle and created many small states that principle and created a radical that is to be a very small monarch the main province that the kingdom of Kerala had become more dependent and now I was still dependent वो फेडरलिस्म के आधार यह वाना चाहिए स्ट्रोंग सेंटर और स्ट्रोंग राज लेकिन अभी राज्यों ने कमसूर हो गया और आर्थिक जो जब हम हार्थिक बातों करेंगे तो जीएस्टी राज्यों के यह जो एकनॉमिक रिसोर्सस हैं उसको भी कमसूर कर दिया अभी पूरा राज हर्कार में और अल्ट केंड्र से डिपेड़ ने हैं जो जो जज शीमे लगू करना है तो यह रिसोर्स करच हो रहा है और बहुत कम स्पेस मिल रहा है जाज सरकारों को नागू करने के लिए तो बहुत दिक्कत हा रहा है जो सरकार ये विकल्प नीतिय कर रहा है within this structure now it's not possible the left is facing this problem in Kerala had faced this earlier also but now this problem is acute because of the weakening of the federal structure weakening of the federal structure आप से अब सीधा सवाल केरल को लेकर केरल में भाश्पा को उस तरह से जगा नहीं मिली विदान सभा में लोक सभा भी उसके लिए बहुत मुश्किल रहा इसकी क्या ठोस वज़ा आपको लगती और दूसरा इसी से जड़ा हुआ सवाल जिस पे आप हस्तक शेप करते रहे हैं जो भाश्पा के लिए एक बहुत भाश्पा और RSS के लिए क्योंकि आप जिस आप जहां रहते हैं वो भाश्पा और RSS की बहुत पुरानी गड़ के तौर पे रहा है पाला काट का पुरा इलागा वहाँ पे जो मालाबार म्यूटनी रही है वो एक बिलकुल हिंदू-मुसल्मान करने में का एक एजंडा रहा है भाश्पा RSS के सामने ये कितना बड़ा एक चैलेंज लेफ्ट के लिए है कि वो मालाबार म्यूटनी जिसके सौ साल के बाद सारी चीजे दुबारा शुरू हुई है I will talk about it later before that Kerala society has deep secular roots its roots are very deep and the secular fabric is very strong and this is mainly because of Kerala's long tradition of reformist and renaissance movements so this movements have shaped the Kerala society and the left class organizations have carried forward this legacy of reformist and renaissance movement social reformation and renaissance movements so there was a continuity of class politics of this renaissance movement unlike in Tamil Nadu and Maharashtra those states which had equally important this reformist and renaissance traditions but there was no continuity of class politics here in Kerala people like the great stalwarts like sri narayanoguru ayangali chattambi swamigal they were all great leaders of social reformation so their legacy was carried forward through peasant struggles and workers struggles then the left movement so there was a see a perfect balance between social and economic justice the movement for social and economic justice but in many other parts of the country though there were this tradition of social reformation movement that was not developed into movements for economic justice in this regard I will ask you because Malabaab mutiny was 100 years old it was 100 years old it was 100 years old it was 1821 it was 1921 it was 1921 for a very long time when in whole country and mostly the reduce people against them against the the people they were all in the whole country and there was a Non-Career movement which was the Agenda that was developed in that period is what has the by the British India जो किसान हैं मालबार के इलाके किसान दोनों तरह एक्स्पोइटेशन फेस कर रहा था एक और से ब्रिटिश राज का एक्स्पोइटेशन और दूसरे और से यह जमीनदार का लैंडलोड का और बहुत सारे यह संकर्ष हुआ उनिस तो सदी में ही भी संकर्ष हुआ था और 1921 में यह एक अंदॉलन हुआ अंदॉलन ब्रिटिश और जमीनदार की खलाब था लेकिन उसका यह उस इलाके का यह सोचल रालिटी यह रहा नाइन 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 परसंट अजमीनदार यह अपरकास हिंदू थे और हो 99% तो सग्सें तेननस बेलॉलन मुसलिन मुसल्मीन थे और से सी, Mindy दलीट और भूसलमन? एक्षर से पोड्रो के.. वाड दऴ दूह को इसलाम दूह उत्थ इसल हम धुड आखा स्टम, ब थम्यक्तिटी करती हम खुड़ी। इंड्याति ब दूह का ब Бृत्डेश्ट करस्च को पर संदोब। केमिनल फ्लैश बिट्वीन हिंदूस और मुसलिम्स अंदोलन इसी के वज़े से शुरू किया उस समय महालमा गांधी ने एक कॉल दिया किलाफ़त और नौन कोपरेशन मुवमन का सहयोग का एक कॉल दिया था इसी के वज़े से यह मुवमन शुरू हुआ और वो समय आया भी थे नाइटीन ट्विंटी में कालिकित में आया था महालमा गांधी आया था और इस मुवमन का सबसे बड़ा नेदाव वारियन कुन्यामद हाजी गांधी का उस मीटिंग में था उस मीटिंग में हाजी भी था गांधी और मॉलाना शौकत अली दोनों ने वहां आया, ये वाजिन गुन्दर कुन्यामद आजी ने उन समय, हंडर्ड साल पहले, हिंदू के एडिटर को ये लिखा, पूरा विश्व इस बात जानना है, जो मलवार में हो रहा हैं, वो हिंदू-मुस्लीम, ये सामप्रताइक धंगे नहीं है, ये बिटिश के किलाफ हैं, बिटिश के किलाफ हो रहा हैं, और जमीदारों की किलाफ हो रहा हैं, उन्होंने ये लिखा, उस समय इंदू-मुस्ट अकबार ने वो पपोब्लिश किया था, और एक बार फिर पिछले साल में भी उन्होंने ये रिपब्लिश किया था. इस पत्र को दुबारा पब्लिश किया था. ये बहुत सारे कॉंग्रस के ने था, बहुत सारे इंदू ने था उन्ने ये कहा, वो इंदू-मुस्लिम दंगा नहीं था. लेकिन ब्रिटिश ने डिलिबरेटली डिवाइड रूल पोलिशी के आधार पर उन्होंने डिलिबरेटली ये नारेटिव किया है, ये हिंदू-मुस्लिम है. ब्रिटिश और ये जमीनदारों के परंपरा, I don't know the Hindi exactly, they are, they have created this, both British and landlords, have created this narrative of Hindu-Muslim hostility. इसी को भाष्पा, नरेन, मोदी, राम, मादव सबागे बढ़ा रहा है? This has been, the Hindutva forces have been repeating this narrative over the last hundred years, throughout the country, the entire Hindutva forces have been repeatedly saying the same thing, but the fact is something else, even the British, some British police officers had admitted that, this is, to call this as a Mopula mutiny, Mopula means Muslim, is misleading, because a last number of Muslims, the last number of Muslims have not participated in this agitation and a last number of Hindus have participated. I can tell you, an upper-caste Hindu, Morye Kunwata Brahmadratana Budiri, but he is from my place, and he was Congress leader, he was an upper-caste Hindu, Bhamin, he was arrested and convicted for his participation in Malabar mutiny. Because it was against landlords, it was against the British, and all the leaders were tried and executed for waging war against the British king, for waging war against the British government. So how can you interpret that? But the government has removed its names. Yes, names have been removed from the dictionary of martyrs of freedom struggle. There have been a lot of research, historians and researchers have done a lot of research. There are a lot of books on that issue. It has proved that this was primarily against the British and the landlords, though at some places it took some communal terms. And on the eve of 25th year of this great mutiny, the Communist Party, the undivided Communist Party, had adopted a resolution, which said that this mutiny is part of our glorious resistance against the British and landlords. But at the same time, it involves a warning of communal deviation. So the most objective analysis was first done by the undivided Communist Party. How did the government have removed this name? Yes, the government has removed it. So did you guys have removed it? Yes, there was widespread protests in Kerala. Not only the left, but all the secular forces were against the removal of these names. Even 94 people who have been killed, who have been put into a wagon, a rail wagon. The wagon tragedy. Yes, the wagon tragedy. The wagon tragedy. In the school textbook. The wagon tragedy. No. The people who had taken it in a mutiny wagon. In the middle of the sentence, bring on the wagon, we had taken it in a jail. But in between… There was no oxygen. And in 94 of them are Hindus too. Only Muslims are not Hindus. They also were 약간 convinced. All the people who have taken this mutiny. And they brought it away. 94 of the people died. तो वापस मैं अपने मुख्य सबाल पर आती हूं, आज की तारीख में हम बात कर रहे हैं, दोहजारी किस खतम होने जा रहा है, बाइस में पांच राज्यों में चुनाओ है, फिर चौबिस के तैयारी चल रही है, आज की तारीख में आपको बतौर एक एक प्लिटिकल एक प्लिटिकल एक बतौर एक कॉंसिशन पोस पर बैठे हुए वेक्ति के तौर पे, बतौर इंडियन सिटिजन, कितना बड़ा थ्रेट लगता है इंडिन दिमोक्राशी के लिए, दिमोक्राशी इस नोट मेरली अबोट एलेक्शन और नमबर्स, अबट एक प्काश सब्सक्राशी इस अबडिकों और चुटिक्षक्राशी इस अबटति युथाजरिए उपनिख टौर्प्राशी सब्सक्राशी इस एफ्टेट्यद मेरली इस छ झाली इस खरीज़ एक बतौरिशन झाली इस प्लिए प्लिएफट पोच्टियन स्वाशी especially those of minorities, those of marginalized sections, Dalits, all these sections have been suffering a loss of their rights, constitutional rights, that rights have been violated time and again. So democracy is a set of values. As our constitution, the preamble of a constitution says, it's about securing justice, liberty, fraternity and equality. And all these values have been severely eroded over the years. When you started your political career, when you started your journey at Rajneetik, you have thought that the entire country will reach here and you will be facing the threat of Hindu fascist state like this? I started my political career as a student activist. At that time, I was not supposed to to become a whole time politician or to become a member of parliament speaker. I was not expecting that. We all were fighting for the rights of students and we all were inspired by the vision or goal of a democratic and socialist India and society based on equality, egalitarianism. But after three and a half decades, now, India has traveled a lot on reverse gear. Many of our hard-won rights have been reversed. Many of our hard-won gains have been reversed. So, yes, of course, this is a difficult period, the difficult phase in the history of our country. But we must remember that this country has defeated the British. This country has survived in the last 75 years, despite this diversity, despite these differences, all this. And this country could survive 75 years only because of the strong foundation of secular and democratic character. We have the experience of Pakistan. Pakistan was formed as a theocratic state. It could not survive even 24 years. In 1971, it was divided again. And this shows, and we have the experience of Afghanistan, Iraq, all these experiences are there. So, this shows that this country survived 75 years only on the foundation of secularism. and this country has the inner strength to go ahead and all the tradition of our anti-imperialist struggle, all our traditions of mass movements and unity of our people, that will help our country to overcome this difficult phase also. There are two very important things that the country will become like Kerala. And the other thing, there is an hope that when we are coming from such a difficult period, and we are coming from such a difficult period, so this period, whether it be so fearful or so, we will continue to go ahead and get further. With this hope, we will talk to you with Rajeshji. Namaskar. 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 Namaskar.